नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Subodh Digital यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आधार ओटीपी से राशन कार्ड कैसे अप्लाई करना है। इस वीडियो में आपको बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों, राशन कार्ड आधार ओटीपी के माध्यम से आप घर बैठे बना सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं भी जाना नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे अपना आधार कार्ड के माध्यम से अपना राशन कार्ड बना सकते हैं। अगर आपके पास राशन कार्ड नहीं है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। ये वीडियो 9 मिनट का होने वाला है। 9 मिनट में आप अपना राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। जो भी स्टेप आपको बताएंगे ध्यान से देखना है, समझना है। जो भी स्टेप आपको बताएंगे इसको अच्छे से देख लेते हैं तो आप अपना सक्सेसफुल राशन कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कैसे आपको आधार कार्ड टाइप करना है, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, क्या क्या प्रोसेस है, सब कुछ आपको बताया हूँ। इसीलिए ये वीडियो 9 मिनट का हुआ है। तो राशन कार्ड अगर आपको बनाना है तो वीडियो को पूरा देखना है। अगर आपको राशन कार्ड नहीं बनाना है तो आप वीडियो को छोड़कर जा सकते हैं, क्योंकि आपको काम के लिए वीडियो बनाया गया है, आपको नहीं काम का है तो आप वीडियो क्यों देखेंगे। तो राशन कार्ड अगर आपको बनाना है तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, क्योंकि आप अपने mobile से ही राशन कार्ड बनाएंगे। जो भी हम आपको तरीका बताएंगे इसमें आपको लैपटॉप की कोई ज़रूरत नहीं है, आप अपने mobile से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं आधार ओटीपी से कैसे राशन कार्ड अप्लाई किया जाएगा, कैसे डॉक्यूमेंट अपलोड किया जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आपको बताते हैं।
आधार ओटीपी से ration card apply करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल ओपन करना है। गूगल में आपको सर्च करना है एन एफ एस ए लिखना है, बस आपको चार वर्ड लिखना है गूगल में। आपके सामने ये वेबसाइट आ जाएगा। आपको सिंपली दो नंबर पे पब्लिक लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। दोस्तों, पब्लिक लॉगिन के मतलब आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे पब्लिक लॉगिन करके अपना राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, करेक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो आप पब्लिक लॉगिन पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आधार ओटीपी के माध्यम से आप राशन कार्ड बना सकते हैं। यहाँ पे आधार नंबर, कैप्चा कोड दे करके ओटीपी जनरेट करके यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं, यानी कि साइन इन कर सकते हैं। उसके बाद राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। तो साइन इन करने से पहले आपको इसमें रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर जब तक आप नहीं करेंगे तब तक यहाँ पे Aadhaar number, captcha code, generate OTP पे क्लिक करेंगे तो आपको ओटीपी जनरेट नहीं होगा। इसीलिए सबसे पहले हम यहाँ पे रजिस्टर करेंगे, उसके बाद यहाँ से हम लॉगिन करेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा साइनिंग रजिस्टर, ठीक है। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, ध्यान से देख लीजिए। ऊपर में देखेंगे तो आपको साइनिंग रजिस्टर का ऑप्शन दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा पब्लिक लॉगिन का और दूसरा है ऑफिशियल लॉगिन का। आपको दो नंबर पे क्लिक करना है और यहाँ पे जब दो नंबर पे क्लिक करेंगे तो एक नया पेज खुलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहला है आधिकारिक लॉगिन करता है यहाँ से, ठीक है। लेकिन हमें यहाँ पे पब्लिक है तो हम रजिस्टर करना है। और नीचे साइड में देखेंगे सबसे लास्ट में यहाँ पे देखिए, मैं कर्सर से आपको दिखा रहा हूँ, एक बार यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिएगा। न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन दिखा देगा, न्यू यूजर रजिस्टर, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है।
इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक फॉर्म खुलेगा, यहाँ पे डेट देखने को मिल जाएगा। इसमें क्या क्या भरना है सब कुछ हम आपको विस्तार से बता देते हैं ताकि आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगा। यहाँ पे देखिए यूज़र नेम आपको सेट करना है कुछ इस तरीके से, जैसे कि मैंने अपना बनाया था सुबोध एस, एस बड़ा था और यू छोटा था, उसके बाद बी ओ डी एच इस तरीके से और वन टू थ्री इस तरीके से मैंने अपना यूज़र आईडी बनाया था, ठीक है। तो आप इस तरीके से अपना बना लेंगे यूज़र आईडी, ठीक है। यूज़र नेम टाइप करेंगे इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे user name L L language और मदर्स नेम अपना डालेंगे इंग्लिश में मदर्स नेम। इसके बाद यहाँ पे आ जाएगा ऑटोमेटिक फादर्स नेम टाइप करेंगे ऑटोमेटिक इसमें आ जाएगा। उसके बाद अपना डेट ऑफ बर्थ टाइप करेंगे और जेंडर यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, जैसे कि आप मेल फीमेल है किसका आप अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे अपना मेल फीमेल सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नेशनलिटी में आपको जो है यहाँ पे देखिए इंडियन आप है या नॉन इंडियन है तो आप जो भी है यहाँ से, हालांकि ये वीडियो तो इंडिया वाला ही देखता होगा हमारा, ठीक है, तो इंडिया ये आपको इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद एक मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और यहाँ पे देखिए आधार नंबर का ऑप्शन आ गया है आप लोग को लिए। मैं वीडियो के टाइटल में ही लिखा था कि आधार नंबर से ओटीपी के माध्यम से, तो आधार नंबर यहाँ पे टिक करेंगे, वेरीफाई आधार कर लेना है, ठीक है। आधार नंबर टाइप करने के बाद आपको वेरीफाई करना है, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे एक रिमार्क दे देना है, ration card apply लिख देना है इसमें। उसके बाद दोनों टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट कीजिएगा, ये दोनों को। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है सबमिट कर देना है, ठीक है। सबमिट करेंगे आपको रेफरेंस में यहाँ पे देखिए आपको जो लॉगिन आईडी मिल जाएगा, कैप्चा कोड दे करके आपको यहाँ पे सेव कर देना है, यानी सबमिट कर देना है। तो सारा चीज़ें आपको अच्छे से भरना है। यहाँ पे कोई भी चीज़ अगर आप मिस्टेक करेंगे तो रजिस्टर करने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, इसलिए आप वीडियो को ध्यान से देख लीजिए। यहाँ पे देखिए यूज़र नेम हम टाइप करते हैं, तो यूज़र नेम हम यहाँ पे एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे कि S U B O, S U B O D H, उसके बाद यहाँ पे one two three four five five six seven eight इस तरीके से टाइप किया। उसके बाद यूज़र नेम, यूज़र नेम मतलब यहाँ पे हम सुबोध ही टाइप करते हैं। उसके बाद मदर्स नेम, मदर्स नेम हम टाइप कर लेते हैं आगे, ये सब चीज़ दिखाने का नहीं है, जब ये क्लियर हो जाएगा तो फिर मैं आपको दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये जो मैंने आपको बताया था लॉगिन, यहाँ पे आपको अपना नेम देना है, ठीक है। यूज़र नेम आपको बनाना है, जैसे कि नॉर्मल आपको नाम रख देना है, यहाँ पे दोनों में आपको नेम देना है, जैसे राहुल कुमार, संजय कुमार, सुबोध कुमार, इस तरीके से आपको नाम इसमें देना है, ठीक है। और यूज़र नेम की बात करें तो यूज़र नेम आपको लास्ट में आता है। यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, यूज़र नेम मैंने डाला technical one two three four five six यहाँ पे, और यहाँ पे मैंने चेक किया तो ये बिल्कुल अवेलेबल है, यानी कि इस नाम से हमारा यूज़र नेम बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक और ऑप्शन है, ये दोनों ऑप्शन में आपको कुछ भी नहीं देना है। यहाँ पे रिमार्क में आप राशन कार्ड लिख देंगे।
उसके बाद यूज़र नेम आपको मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा कोड टाइप कर देंगे, सेव पे क्लिक करेंगे, आपके आधार में जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर ओ टी पी आएगा, सबमिट कर देंगे, आपका लॉगिन आईडी बन जाएगा। यही है आपका लॉगिन आईडी, इसी आईडी से आप लॉगिन करेंगे। तो हमारा ऑलरेडी बना हुआ है, हम लॉगिन करके बताते हैं कैसे अप्लाई करना है राशन कार्ड। तो चलिए हम इसको बैक करते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं दो ऑप्शन है, आपका आधार का ऑप्शन है और यहाँ पे है लॉगिन आईडी। लॉगिन आईडी जो आपका बना है वो और पासवर्ड दे करके यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे ऑप्शन है, देख सकते हैं राशन कार्ड का भी ऑप्शन है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, पासवर्ड अगर आपको पता नहीं तो यहाँ तो फॉरगेट भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लॉगिन करते हैं लॉगिन आईडी से, क्योंकि हमने अभी लॉगिन आईडी बनाया है। दोस्तों यहाँ पे हमने अपना यूज़र आईडी से और पासवर्ड से लॉगिन कर लिया है इस वेबसाइट पे। अब यहाँ पे देखिएगा ध्यान से, तो थोड़ा सा इसको हम जूम करेंगे, जूम तो यहाँ पे अभी नहीं हो रहा है। और यहाँ पे देखेंगे साइड में एक थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन दिखाई देगा कॉमन रजिस्ट्रेशन फैसिलिटी। यहाँ पे देखेंगे इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद ऑप्शन आएगा न्यू रजिस्ट्रेशन, आरसी डिटेल, यहाँ पे आरसी डिटेल है, न्यू रजिस्ट्रेशन है, ठीक है। और स्टेटस भी अगर आपने अप्लाई कर दिया है तो यहाँ से स्टेटस चेक कर सकते हैं। तीन ऑप्शन आपको मिला है, ध्यान से देखिएगा। अगर आप न्यू पर क्लिक कीजिएगा रजिस्ट्रेशन पे, तो यहाँ से जो है अपना स्टेट का नाम सेलेक्ट कीजिएगा, जो भी आपका स्टेट का नाम है यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा अपने हिसाब से राशन कार्ड के लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद देखिए ऑप्शन आ गया है general detail, address, additional information, ration member detail, और यहाँ पे क्राइटेरिया आपको, उसके बाद फिनिश डिटेल करना है, स्टेट और राशन कार्ड सेलेक्ट करना है, कौन सा राशन कार्ड आपको लेना है, जैसे कि यहाँ पे सभी आ जाएगा। उसके बाद बेनिफिशियल राशन कार्ड, उसके बाद यहाँ पे पर्सनल नेम देना है आपको अपना, उसके बाद फ़ोटो अपलोड कर देना है, और यहाँ पे आधार संख्या देना है, जेंडर सेलेक्ट करना है, डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, और मदर्स नेम टाइप करना है इंग्लिश में, और लोकल आ जाएगा इंग्लिश में चाहे हिंदी में। उसके बाद father's name, father's name, marriage status, nationality India रहेगा। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, और यहाँ पे अगर आपके पास ईपी के नंबर है जैसे पहचान पत्र का, तो यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ पे बेनिफिशियल पे टिक करना, अगर आपके पास मनरेगा कार्ड है तो यहाँ पे सेलेक्ट कीजिएगा, अगर नहीं है तो इसको छोड़ दीजिएगा। उसके बाद आधार कार्ड देना मैंडेटरी है, आधार संख्या आपको देना होगा। उसके बाद ऑक्यूपेशन में आपको कौन सा काम करते हैं तो इसमें सभी आ जाता है, एग्रीकल्चर लेबर आता है, ठीक है। और एनुअल इनकम आपको पचास हज़ार देना है, ठीक है। उसके बाद ओल्ड राशन कार्ड अगर आपके पास है तो राशन कार्ड पुराना संख्या दे सकते हैं, वरना आप छोड़ दीजिएगा। और बीपीएल नंबर है तो आप यहाँ पे टाइप कीजिएगा। उसके बाद आता है कॉन्सेप्ट को, ये टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट कीजिएगा यहाँ से, और कंटिन्यू पे क्लिक कीजिएगा तो राशन कार्ड आपका अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पे सारा डिटेल आपको करके भरना होता है, ये सारा डिटेल ऑटोमेटिक भरा जाएगा। जब इसमें ये सारा डिटेल आप भरेंगे यहाँ से, यहाँ से तो ये सारा ऑटोमेटिक भर जाएगा। सबमिट कर देना। सबमिट करने के बाद आपका राशन कार्ड अप्लाई हो जाएगा। स्टेटस चेक करने के लिए यहाँ पे राशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे रजिस्ट्रेशन स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना स्टेटस नंबर देना है, यानी एप्लीकेशन कोड संख्या देना है, ठीक है। और यहाँ से आप चेक कर सकते हैं अगर पेंडिंग है या अप्रूवल है या रिजेक्ट हुआ है, यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद और भी ऑप्शन है, देखिएगा are get R C detail पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से राशन कार्ड नंबर टाइप करके एक्सप्रेशन राशन कार्ड टाइप करके यहाँ से सर्च कर सकते हैं। राशन कार्ड नंबर डायल करेंगे और यहाँ से आपको सर्च कर सकते हैं, डिटेल आप देख सकते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट से आप बहुत आसान तरीक़ा से राशन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। जैसा मैंने आपको बताया है, कोई भी स्टेप अगर आप मिस कर देते हैं रजिस्ट्रेशन में तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा, तो फिर आप लोग का कमेंट आएगा। तो मैंने ये सारी चीज़ mobile se करके आपको दिखाया है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और मुझे बताइएगा।